देश की उसमें सत्ता में नहीं आए, लेकिन कभी हमारा ऐसा रुतबा था कि सरकारें हमारे बल पे बना करती थी।
दक्षिणी दिल्ली का भारतीय कम्यूनिस्ट पार्टी का ये जो सम्मेलन हो रहा है, इसको हम दिल्ली आईटीयूसी की तरफ से बधाई देते हैं और दो चार बातें आपके सामने रखेंगे। पहली बात तो यह है कि भारतीय कम्यूनिस्ट पार्टी हिंदुस्तान की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी अपनी स्थापना के बाद रही है। पहली लोकसभा, दूसरी लोकसभा और तीसरी लोकसभा में मुख्य विपक्षी पार्टी रही है। और भूपेश गुप्ता जैसे, Comrade भूपेश गुप्ता जैसे हमारे वरिष्ठ नेता जो लंदन से बैरिस्टरी की डिग्री लेके आए थे, उन्होंने प्रतिपक्ष का रोल अदा किया। मैं बताना चाहूंगा आपको कि इस 26 दिसंबर को पार्टी को पूरे 100 साल हो जाएंगे और पूरे हिंदुस्तान की पार्टी लगी हुई है अपना 100वां वर्ष गांठ मनाने के लिए। इसी 26 दिसंबर को कानपुर शहर में एक बहुत बड़ा फंक्शन होने जा रहा है भारतीय कम्यूनिस्ट पार्टी की स्थापना दिवस को मनाने के लिए। Comrade मालाकार ने पूरी बैकग्राउंड बताई है आपको दुनिया की कम्युनिस्ट पार्टियों के बारे में और कम्युनिस्टों की स्थिति क्या है। लेकिन मैं आपसे कहना चाहूंगा कि भारतीय कम्यूनिस्ट पार्टी जो हिंदुस्तान में तीसरी लोकसभा तक अपना एक विशेष रोल, चाहे वो 1952 के चुनाव हो, चाहे 1957 के चुनाव हो, चाहे 1962 के चुनाव हो, तीनों चुनाव में विपक्षी पार्टी बनके, दूसरी विपक्षी, पहली विपक्षी पार्टी बनके वो सरकार के सामने आई, देश के सामने आई। और एक बात मैं यहाँ और बताना चाहूंगा, बहुत सारे साथियों को नहीं मालूम होगा कि 1957 में पहली कम्युनिस्ट सरकार केरला के अंदर बनी, जो दुनिया के सामने एक उदाहरण था। लेकिन मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि आज जो लोग सत्ता में हैं, इन लोगों ने सन 62 की जो चीन से लड़ाई हुई, उस लड़ाई में हम लोगों को जितना बदनाम करा, उसके कारण हमारी थोड़ी स्थिति कमजोर हुई। लेकिन 2004 आते आते लोकसभा के अंदर हमारे 61 एमपी रहे। और जैसा कि अभी तिवारी जी बता रहे थे कि केरला, बंगाल और त्रिपुरा में हमारी सरकारें नहीं, केरला में आज भी सरकार है।
मैं कांग्रेस का वो पीरियड आपको याद दिलाना चाहूंगा जिस पर आज हमला हो रहा है। जितना ये पब्लिक सेक्टर हिंदुस्तान में खड़ा किया, ये कम्युनिस्टों ने करवाया। बैंकों का नेशनलाइजेशन जो हुआ वो कम्युनिस्टों ने करवाया। एयर इंडिया जैसी संस्था जो पंडित नेहरू ने टाटा से ली थी, आज 68 साल के बाद वो फिर टाटा को उन्होंने दे दी। ये देश के अंदर जो प्राइवेटाइजेशन की मुहिम चल रही है, हम अभी पिछले महीने हम और तिवारी जी बहुत सारे साथी विशाखापत्तनम गए हुए थे। हमने वो प्लांट उनका देखा, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का, 37,000 एकड़ में वो प्लांट बना हुआ है, 37,000 एकड़ में। और अडानी मोदी के पीछे पड़ा हुआ कि किस तरह से हम इस प्लांट को ले लें कौड़ियों के भाव। हम वहां पे एयरपोर्ट पे आए, वो सारा एयरपोर्ट अडानी का है, जो विशाखापत्तनम का एयरपोर्ट है। तिवारी जी ने मंसूरी साहब से कहा कि पानी पिलाओ Comrade को, तो ये पानी लेने गए वहां। 160 रुपए की बोतल पानी की वहां मिली, आधा लीटर पानी 80 रुपए का लेके आए। तो हमारे देश के अंदर जो भी पब्लिक सेक्टर है वो पूरा प्राइवेट करने जा रहे हैं। ये पूरी मुहिम चल रही है देश के अंदर। और जो मजदूर विरोधी, गरीब विरोधी नीतियां हैं, चाहे वो 3 किसानों के जो कानून थे जिनको वापस लिया, और चाहे 4 लेबर कोड हैं जिनके खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं। और मैं ये बताना चाहूंगा आपको, जो लोग कहते हैं ना कम्यूनिस्ट पार्टी कमजोर है हिंदुस्तान के अंदर, यही कम्यूनिस्ट पार्टी है, भारतीय कम्यूनिस्ट पार्टी, AITUC जिसका जनसंगठन है, और AITUC की कोख से भारतीय कम्यूनिस्ट पार्टी का जन्म हुआ 1920 में। 31 अक्टूबर को, अभी 4-5 दिन बाद स्थापना दिवस आ रहा है, 31 अक्टूबर को 1920 में बम्बई के अंदर इसकी स्थापना हुई और 1925 में 26 दिसंबर को कानपुर में कम्यूनिस्ट पार्टी की स्थापना हुई। AITUC और हिंदुस्तान के तमाम सेंट्रल ट्रेड यूनियन वो मिलकर के 25 करोड़ मजदूरों को लड़ाई के मैदान में, हड़ताल के मैदान में उतार लेते हैं। लेकिन मैं यहां यह भी कहूंगा कि 25 करोड़ लोग, 25 करोड़ मजदूर जब हिंदुस्तान की सड़कों पर आ जाते हैं, लेकिन जो अभी साथी ने बात कही ना कि हड़ताल हम करेंगे, लड़ाई हम लड़ेंगे, सब कुछ हम करेंगे, लेकिन वोट कांग्रेस और बीजेपी को जाएगा।
देश की उसमें सत्ता में नहीं आए, लेकिन कभी हमारा ऐसा रुतबा था कि सरकारें हमारे बल पे बना करती थी।
किसी भी हमारे पुराने से पुराने Comrade के ऊपर बेईमानी का इल्जाम नहीं लगा, हमने बेईमानी नहीं की है। मालाकार जी कह रहे हैं कि आपका वक्त आएगा, लोग आपको ढूंढेंगे। मैं उससे थोड़ा सा आगे चलना चाहता हूं। मैं कहता हूं कि जब आपको लोग ढूंढें तो आप उसके लिए तैयार रहें। ये ना हो कि कोई कह दे कि यार ये इस लायक नहीं है, हम पहले ही किसी से त्रस्त थे, हमारे ऊपर पहले ही किसी ने जुल्म किया है और आज हम जिसको चुनने जा रहे हैं या जिसको हाथ में हम कमान देने जा रहे हैं उसके अंदर इतनी ताकत ही नहीं बची है कि इस बिगड़े हुए माहौल को वो संभाल पाए। मालाकार जी का इशारा ये है। कहते हैं कि वियतनाम सरकार ने अपना सर्वोच्च उच्च जो पुरस्कार है वो Comrade जितेंद्र शर्मा जी को दिया था। ये बात वहां पता लगी। तो जब ऐसे लोगों के साथ जुड़ते हैं, दूसरी बात जो इन्होंने बताई कि हम एक ईमानदार पार्टी हैं। मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं कि वेस्ट बंगाल के अंदर हमारे एक Comrade विधायक का चुनाव जीत गई, वो उससे पहले टीचर थी। कुछ दिन उन्होंने विधायक रही और उसके बाद उन्होंने रिजाइन कर दिया। तो किसी ने पूछा कि आपने रिजाइन क्यों कर दिया, तो उन्होंने कहा कि मेरा गुजारा नहीं चल रहा था। आज एक बार अगर कोई विधायक बन जाए तो 5 पुश्ते खाती हैं। वो उस टाइम विधायक है, वो कह रही मेरा गुजारा नहीं चल रहा था, मेरा गुजारा उस टीचर की नौकरी से चलता था। तो मानिए कि कितनी ईमानदारी है उसके अंदर। रूठे छूटे सबको आना चाहिए था, अपनी बात यहां रखनी चाहिए थी। यही वो मंच है जहां पर आप अपनी बात रख सकते हैं कि आप जब भी देखेंगे किसी भी पार्टी का कोई हो जो हमारे खिलाफ है, बीजेपी और उसके अलायंस वगैरह, वो सबसे पहले अगर किसी पे चोट करेंगे तो कम्युनिस्टों पे करेंगे। तो बुराई तो उसी की की जाती है ना जिससे डर होता है, खिलाफ तो उसी के बोला जाता है जिससे घबराते हैं। क्यों घबराते हैं? और साथ में यह भी कहते हैं कि इनकी कोई ताकत नहीं है। तो जब इनकी कोई ताकत नहीं है और इनका कोई वजूद उनके हिसाब से नहीं है तो डर क्यों रहे हो? यानी कहीं ना कहीं कोई बात है जो अंदर ही अंदर उनको खाए जाती है। आप टीवी के ऊपर भी बहस देखेंगे कि जब भी पहले तो हमारे लोग वहां तक पहुंचते नहीं और जो दो चार पहुंच जाते हैं तो उनको बोलने नहीं दिया जाता। पहले तो वही लोग हल्ला मचाने शुरू कर देते हैं। अब 4 लोग बैठे हुए हैं, हमारा एक जो नुमाइंदा है अगर वो बोलने लगा तो 3 उधर से हल्ला मचाने लगेंगे, और अगर उसमें कमी रह गई तो वो जो पत्रकार बैठा हुआ है वो इधर का सवाल छोड़ के उधर और उधर का सवाल छोड़ के इधर, इस तरीके से। और मैंने ये सुना है कि जो हमारे साथी वहां बहस में जाते हैं वो बताते हैं कि जैसे ही किसी वामपंथी विचारधारा के आदमी के हाथ में माइक आता है तो बीजेपी ऑफिस से फोन आता है, इसको टाइम कम दो, इसको टाइम कम दो, इसको डिस्टर्ब करो, इसको डिस्टर्ब करो, ये बात अपनी कहने ना पाए।